फिर मियां बिलावल किस्मों से तुम कश्मीर की कहते हो, निर्दोष मरे लाखों लेकिन तुम तो पर्दों में रहते हो। विपदा में जम्मू कश्मीर जब हाहाकार वहां पर था, मैं पूछ रहा हूं बतलाओ तब पाकिस्तान कहां पर था? भारत मां के बेटे फौजी ही भोजन देकर आए थे, वो कहो इशारा किसका सेना पर पत्थर बरसाए थे। अब वो भी समझ गए होंगे किस ओर मौत की खाई थी, विपदा में भूखे बच्चों को मां रोटी देने आई थी। और अगली दो पंक्तियों में सिद्ध कर रहा हूं, इस उत्सव को महोत्सव बनाना, दोनों हाथ उठाकर तालियों के साथ प्रणाम करना भारत मां को कि विपदा में भूखे बच्चों को मां रोटी देने आई थी, तुम लाखों पत्थर बरसा लो तब भी कैसे डर सकती है, लातें खाकर भी भोजन दे ये केवल मां कर सकती है।
क्या बात है, वाह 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 वाह, बहुत बढ़िया, जिंदाबाद जिंदाबाद।
लातें खाकर भी भोजन दे ये केवल मां कर सकती है। लेकिन तुम कैसे समझोगे ममता का क्या मतलब होता, लेकिन तुम कैसे समझोगे ममता का क्या मतलब होता। उसको विष ही तो मिलता है जो कदम कदम पर विष बोता।
हाँ।
और अगली दो पंक्तियों पर केवल अगर सहमत हो तो बताना, विरोध में हो खामोश होकर सुनना। दस वर्ष हमने मौन मोहन को भी सुना और आज हम मोदी को भी सुन रहे हैं।
हम्म।
पहली बार ऐसा सत्तर वर्षों में प्रधानमंत्री बना जो अंदर से और बाहर से देशी है, वरना शरीर देसी होता है, दिमाग विदेशी चलता है। मैं इशारे में बात कर रहा हूं, सुनना। तुम जिसको सहमत समझ रहे वह मौन नहीं आसन पर है, तुम जिसको सहमत समझ रहे वह मौन नहीं आसन पर है। अब शेर स्वयं भारत मां का दिल्ली के सिंहासन पर है।
क्या बात है, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया।
बहुत बहुत आभार।
अगर आपको भाई मनवीर मधुर की कविता बहुत अच्छी लगी हो, जो कि मुझे पता है लगी है, तो एक बार जोरदार तालियों से इनको बधाई दीजिएगा। ये कार्यक्रम निश्चित ही अपनी ऊंचाइयों की तरफ बढ़ रहा है, लेकिन समय की भी अपनी सीमाएं हैं और जैसा कि हम जानते हैं, हमको आदरणीय राहत इंदौरी साहब तक की यात्रा करनी है, आदरणीय संपत सरल साहब तक की यात्रा करनी है। मैं इस क्रम को आगे बढ़ाता हूं। साहब, अभी तक कवियों ने जिस प्रकार की बातें की हैं, और मैं भी बार-बार आपसे ये कहता आया हूं कि तनाव देना बहुत आसान होता है, हंसाना बहुत मुश्किल होता है। मुझे बात याद आती है, ये बात हम कवियों पर भी लागू होती है साहब। तब मैं एक बात आपसे कहना चाहता हूं कि तकलीफ किसे नहीं है इस जहान में, तकलीफ किसे नहीं है इस जहान में, जमी पे आदमी हो के परिंदा आसमान में, पर तकलीफों में ही जिंदगी काट लेना कहां तक सही है। कौन कहता है कि हंसी इस जमाने में नहीं है, हमको देखो हमसे सीखो कुछ।
हमको देखो, हमसे सीखो कुछ, कैसे तकलीफों के लिए कमर कस लिया करते हैं। अरे जमाने की हंसी का भरोसा कौन करे, जब जी चाहे खुद को गुदगुदा के हंस लिया करते हैं। आइए मैं इस क्रम को आगे बढ़ाना चाहता हूं। अब मैं जिनको आवाज देना चाहता हूं, मां वाणी की वंदना, मां वाणी के पाठ से उनके स्वर की शुरुआत हुई थी, लेकिन अब यह उनका अपना टाइम स्लॉट है। समय भूमिका के लिए बहुत ज्यादा नहीं है। भूमिका मैं बहुत छोटी सी बनाता हूं ताकि उनको भरपूर समय मिले। डॉक्टर anamika amber मेरठ से आती हैं और मुझे कहीं दिनेश रघुवंशी जी की चार पंक्तियां याद आती हैं उनकी भूमिका में कि धूल जैसे कदम से मिलती है, धूल जैसे कदम से मिलती है, जिंदगी रोज हमसे मिलती है, ये बताया गहन अंधेरों ने, रोशनी अपने दम से मिलती है। और क्या? अच्छा, मैं माफी चाहूंगा, एक विशेष सूचना हमको मिली है। हमारे बीच में महाराष्ट्र शासन के कृषि मंत्री नामदार श्री भाऊ साहेब फुंडकर जी यहाँ मौजूद हैं और कमेटी ऐसा चाहती है कि इनका स्वागत प्रेसिडेंट रोटेरियन सतीश भट्ट साहब करें और प्रोजेक्ट चेयरमैन रोटेरियन नीलेश भैया करेंगे। मैं
आमदार आकाशजी फुंडकर और नगराध्यक्ष अनिताताई डवरे उनका भी स्वागत।
और साथ ही नगर अध्यक्ष अनीता ताई डौरे जी का भी स्वागत हमारे प्रेसिडेंट साहब और प्रोजेक्ट चेयरमैन साहब करेंगे।
आमदार आकाशजी फुंडकर। आमदार आकाश फुंडकर।
आमदार आकाश जी फुंडकर,
स्वागत देवेश भगत और उमेश अग्रवाल।
इनका स्वागत देवेश भगत और उमेश अग्रवाल जी करेंगे। आइएगा साहब, देखिए ये स्वागत की परंपरा भी हमारी भारतीय परंपरा है। मैं कहीं बीच में था, बीच में सूचना मिल गई है। एक बार जोरदार तालियों से क्रम को फिर से बनाएंगे कि धूल जैसे कदम से मिलती है, जिंदगी रोज हमसे मिलती है, ये बताया है गहन अंधेरों ने, रोशनी अपने दम से मिलती है। और ऐसे जहान में कितने हैं साहब जिनको शोहरत कलम से मिलती है। मैं डॉक्टर anamika amber को आवाज देता हूं जिन्होंने शोहरत अपनी कलम से पाई है। मेरठ से डॉक्टर anamika amber, आपकी जोरदार तालियों के बीच डॉक्टर anamika amber.
पुनः माँ वाणी को नमन करती हूँ। आप सबको बहुत बहुत प्रणाम करती हूँ। पुनः मंच पर आसीन कवियों को प्रणाम करती हूँ। बहुत अच्छा कार्यक्रम चल रहा है। विनीत जी बहुत अच्छा संचालन कर रहे हैं।
धन्यवाद।
मंच अपने आप में गौरवमयी होता है जब गज़लों के राजकुमार आदरणीय राहत इंदौरी जी की उपस्थिति हो। व्यंग के वो बड़े रचनाकार जिन्हें संपत सरल जी कहते हैं, जब उनकी उपस्थिति हो तो मंच अपने आप में गौरवमयी हो जाता है। ये मेरा सौभाग्य है कि मैं आपके बीच काव्य पाठ कर रही हूँ।
क्या बात है, क्या बात है।
मेरे अत्यंत बड़े भाई, बहुत बड़े भाई, बड़े इसलिए कह रही हूँ कि वो मंच के नन्हे कलाकार अपने आप को कह रहे थे।
<laughs>
वो इतिहास कुछ भी बता रहे हो, उनका भूगोल देख करके आप समझ जाएंगे। बड़े भाई मनवीर मधुर जी को प्रणाम करती हूँ। अब मैं कुछ नहीं बताऊंगी कि मैं छोटी कलम हूँ क्या हूँ, बस वो मेरे बड़े भाई
इतने में ही निपटा दिया।
कितने खुश हो रहे हैं। जरा इनकी दाढ़ी मूछें देखिए आप, संचालक जी। ये वो मनवीर जी कह रहे हैं इनको भी पांच छह बार भाई कह दो। क्यों कह दूं? यहाँ के लोग बेचारे सेटिंग में बैठे हुए हैं
अरे बहुत बढ़िया। अरे
और कह भी रहे जोर जोर से, सेटिंग नहीं बिगड़नी चाहिए। अच्छा ये देखिए, कुछ के तो गुरुत्वाकर्षण बल ढह गए, ऐसे बैठ गए जैसे ये जिल्ले इलाही हो, और हम सब अनार कलियां बारी बारी से आके इनका एंटरटेनमेंट कर रहे हो।
बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया,
पीछे कुछ लोग कुर्सी पर बैठे हुए हैं पलोथी मारकर, मैं उन्हें भी प्रणाम करती हूँ और एक रिक्वेस्ट करती हूँ कि आप बीच बीच में उठते रहें ताकि वो सोफा सांस ले सके। बहुत अच्छा काव्य पाठ चल रहा है सबका, बहुत शानदार संचालन विनीत जी कर रहे हैं।
बहुत बढ़िया।
पत्नी और साली की डिमांड पर उन्होंने दाढ़ी मूछें अपनी रखी हैं।
इंटेलिजेंट हूं।
हाँ, इंटेलिजेंट का इन्हें ये मतलब पता है कि उसका मतलब होता है मूर्ख। बहुत बढ़िया। आइए, मैं आपके बीच पहली बार उपस्थित हूँ। मोदी जी आराम से बैठ जाओ, ऐसे पहले ही बहुत दुबले हो आप। बहुत बढ़िया। मैं उनको बहुत प्रणाम करती हूँ, उन्होंने मुझे यहाँ बुलाया, आपके बीच उपस्थित हूँ। बहुत मेहनत मोदी जी ने की आपके बीच। मैं सच बताऊँ, मेरा स्वास्थ्य खराब था, लेकिन जब वो एकदम रोने धोने लगे, मेरा मतलब है नहीं नहीं, ये नहीं कहना चाह रही थी मैं।
मोदी जी ने बहुत मन से मेरे से कहा आना है और मैं आ गई। नारी शक्ति उपस्थित है, इनका प्रतिनिधित्व करते हुए खड़ी हूँ। मैं देख रही हूँ काफी सारे नौजवान साथी हैं, बहुत बहुत धन्यवाद। ये सब वो सीताएं हैं जो अपने रामों को लेकर के आई हैं। मैं इन्हें प्रणाम करती हूँ।
बहुत बढ़िया।
हालांकि काफी नौजवान साथी जो श्याम हैं वो राधिकाओं के चक्कर में आ गए हैं, उन्हें भी प्रणाम करती हूँ। और बहुत सारे भूतपूर्व नौजवान साथी, जब से मैं आई हूँ दो तीन बार चश्मे अपने पहुंच करके वापस लगा लिए। और आप तो हिलडुल भी नहीं रहे, इन्हें कोई हिलाओ डुलाओ।
अरे बहुत बढ़िया।
बहुत बढ़िया सुन रहे हैं। आइए मैं प्रारंभ करती हूँ। चार पंक्तियां सर्वप्रथम इस खूबसूरत से शहर को देती हूँ। आ जाइए, आप जोड़े से उठे थे, जोड़े से आ गए हैं। खाम गांव में लोग जोड़े से उठते हैं। बैठे, मैं प्रारंभ करती हूँ, सुनिएगा।
स्वागत है डॉक्टर साहब।
कोई भी बात अच्छी लगे, आपके हृदय को द्वार, हृदय के द-, द्वार को दस्तक दे, आपके दिल तक पहुंचे, तो आपकी प्रतिक्रिया मुझ तक जरूर पहुंचे। मैं पंक्तियां निवेदित करती हूँ। हाँ जी, मोबाइल लेके आ गए हैं। ये फोटो, हाँ मुझे पता है फोटो ले रहे हैं, हालांकि ये फोटोग्राफर नहीं है, वरना मैं नहीं कहती ऐसा। कवि कहते हैं ये कैमरामैन फोटोग्राफर बड़े होकर के वही बनते हैं जिन्हें बचपन से दूसरों के घरों में ताक झांक करने की आदत होती। ऐसा मैं नहीं कहती, ऐसा ये कवि कहते हैं। मैं तो बस कविता सुना रही हूँ। आइए चार पंक्तियां प्रारंभ में आपके बीच रखती हूँ। इस खूबसूरत से शहर को समर्पित करती हूँ। थोड़ा सा और तेज तेज कदम बढ़ाएं और आकर के अपनी जगह लें भाई साहब। ये अच्छा, महिलाओं के मोहल्ले में जा रहे हैं।
भाभी जी ने खाना लाने के लिए भेजा था।
नहीं नहीं, ये जाकर पुरुषों में ही बैठे हैं। जब पुरुषों में बैठना था तो इतना क्यों सोच रहे थे? आइए मैं निवेदित करती हूँ, सुनिएगा।
अरे कम से कम पुरुष भी ढंग का हो।
हाँ, आपने तो लटूरी जी को बिठाई रखा है, वो कहाँ से आ सकते थे? पंक्तियां निवेदित करती हूँ, सुनिएगा। चंदा की चकोरी से कभी बात न होती।
आहा,
आपकी आह वाह आती रहे, बात अच्छी लगे तो प्रतिक्रिया जरूर दें। मुझे सुनाने में अच्छा लगेगा, आपको सुनने में आनंद आएगा। सुनिएगा। चंदा की चकोरी से कभी बात न होती, चंदा की चकोरी से कभी बात न होती, गर तुमसे हमारी ये मुलाकात न होती, गर तुमसे हमारी ये मुलाकात न होती। इस शहर के लोगों में कोई बात है अंबर, इस शहर के लोगों में कोई बात है अंबर,
आहा,
वरना तो कभी इतनी हसी रात न होती।
क्या बात है डॉक्टर साहब, बहुत बढ़िया।
वरना तो कभी इतनी हसी रात न होती। रोटरी के इस कार्यक्रम में उपस्थित हूँ। क्या आपका ध्येय होता है, क्या आपका उपलक्ष्य होता है, क्या आपका कारण होता है कोई भी आयोजन करने के पीछे? मैं चार पंक्तियां आपकी तरफ से आपको समर्पित करती हूँ। सुनिएगा, एक बार इस मंच को देखिए और मेरी ये पंक्तियां आप तक पहुंचाती हूँ। उसके बाद जैसा आप सुनना चाहते हैं वैसा मैं आपके बीच सुनाती हूँ। सुनिएगा।
स्वागत है।
जहां पर सच, दया, सम्मान और ईमान रहता है,
हाँ,
जहां पर सच, दया, सम्मान और ईमान रहता है, जहां पर सच, दया, सम्मान और ईमान रहता है, वहीं जाकर वो अल्लाह और वो भगवान रहता है, वहीं जाकर वो अल्लाह और वो भगवान रहता है।
बहुत अच्छी बात है, बहुत अच्छी बात है ये।
अगर तूने निकाला है किसी के पाँव का कांटा, अगर तूने निकाला है किसी के पाँव का कांटा, तो ये तय है तेरे दिल में कोई इंसान रहता है, तो ये तय है तेरे दिल में कोई इंसान रहता है, तो ये तय है तेरे दिल में कोई इंसान रहता है।
हाँ, बहुत बढ़िया, बहुत अच्छा।
मैं एक प्रणाम आप तक पहुंचाती हूँ। मैंने बताया काफी सारे नौजवान साथी उपस्थित हैं और बहुत सारे भूतपूर्व नौजवान साथी उपस्थित हैं। आप तो पुलिस की वर्दी में भी दिख रहे हैं, हालांकि फर्क कुछ नहीं पड़ता। यहाँ उपस्थित हूँ तो मैं खाम गांव के पुलिस के बारे में कुछ नहीं कह रही हूँ, मैं तो अपने यूपी के बारे में कह रही हूँ। यहाँ के तो बहुत अच्छे हैं, बहुत ही अच्छे हैं, मुझे बताया मोदी जी ने, बहुत आज्ञाकारी हैं, जो दे दो रख लेते हैं बेचारे, बहुत अच्छे। मैं पंक्तियां निवेदित करती हूँ, एक बातचीत करती हूँ आपसे गीत के माध्यम से, आपकी तालियों का साज मिले तो मैं गीत को पूरा करती हूँ। सुनेगा कि एक बात करे वो जो हर बात पे भारी हो, एक बात करे वो जो हर बात पे भारी हो, एक बात करे वो जो हर बात पे भारी हो, कुछ बात हमारी हो, कुछ बात तुम्हारी हो, एक बात करे वो जो हर बात पे भारी हो, कुछ बात हमारी हो, कुछ बात तुम्हारी हो, कुछ बात हमारी हो, कुछ बात तुम्हारी हो। बंद आपके बीच रखती हूँ, सुनिएगा कि गीतों की फुहार लेके आई हूँ मैं आज यहाँ, भूल कर सारे गम आप भीग जाइए, आप भीग जाइए, आप भीग जाइए। गीतों की फुहार लेके आई हूँ मैं आज यहाँ, भूल कर सारे गम आप भीग जाइए, भीग जाइएगा के नेह की तरंग बीच, आंसुओं से कहिएगा आंख में ना आइए, बस मीठे मीठे से, बस मीठे मीठे से, बस मीठे मीठे से ख्वाबों की खुमारी हो, कुछ बात हमारी हो, कुछ बात तुम्हारी हो, एक बात करें वो जो हर बात पे भारी हो।
आहा,
मैंने बताया कि आप सबको मैं प्रणाम पहुंचाती हूँ और बारी बारी से प्रणाम पहुंचाती हूँ। क्या कहती हूँ सुनिएगा कि राधिकाओं के लिए पधारे घनश्याम यहाँ, सीताओं के संग आए रामों को प्रणाम है, रामों को प्रणाम है, रामों को प्रणाम है। राधिकाओं के लिए पधारे घनश्याम यहाँ, सीताओं के संग आए रामों को प्रणाम है। चश्मों को बार बार पोंछ रहे चाचाओं में, कि चश्मों को बार बार पोंछ रहे चाचाओं में, छुपे हुए योग्य आशा रामों को प्रणाम है।
हम्म। हाय हाय, आहा, क्या बात है, क्या बात है।
बात तो ये है कि वो एक दूसरे से लड़ रहे हैं, तू ही पहुंच रहा था, मैं तो नहीं पहुंच रहा।
<laughs>
कि चश्मों को बार बार पोंछ रहे चाचाओं में, छुपे हुए योग्य आशा रामों को प्रणाम है। तो मिश्री से मीठी हो, मिश्री से मीठी हो, मिश्री से मीठी हो और नमक से खारी हो, कुछ बात हमारी हो, कुछ बात तुम्हारी हो, एक बात करें वो जो हर बात पे भारी हो।
हाँ। तुम्हारी ओ।
ये जो पीछे जा रहे हैं, मैं चाहती हूँ ये कहीं अच्छी सी जगह देखकर बैठ जाएं, जैसे कि बैठ गए हैं। यहाँ कुछ लोग खड़े हैं साइड में, ये भी जगह मिले तो बैठ जाएं, वरना मैं पंक्तियां निवेदित करती हूं। सुने कि बैठ जाइए जनाब कविता ना सुनने ना, बैठने की आपने क्या कसमें उठाई हैं, कसमें उठाई हैं, कसमें उठाई हैं। बैठ जाइए जनाब कविता ना सुनने ना, बैठने की आपने क्या कसमें उठाई हैं। और इधर उधर जिसे ढूंढे आपकी नजर, कि इधर उधर जिसे ढूंढे आपकी नजर, इस।